हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains hindi पर। Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मैग्नेट ब्रेन्स मतलब है फ्री एजुकेशन। आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट देने की आवश्यकता नहीं होती। आपको सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल मुफ्त में, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम इस वीडियो के माध्यम से क्या पढ़ने वाले हैं। तो हमारा आज का ये वीडियो होने वाला है उत्तर प्रदेश की पिछले साल की कक्षाओं में, पिछले साल की परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों के ऊपर। तो इसमें हम कवर करने वाले हैं सामाजिक विज्ञान के भूगोल का एक चैप्टर जिसका नाम है चैप्टर नंबर सेवन, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। इस चैप्टर से जो भी प्रश्न पिछले साल उत्तर प्रदेश की बोर्ड की परीक्षाओं में आए हैं उनको हम देखने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है बहुविकल्पीय टाइप के प्रश्न, मतलब एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थानों को या दूर स्थित दूरस्थ स्थित स्थानों को पूर्व पश्चिम गलियारे से या पूर्वी पश्चिम गलियारे से जोड़ा जाता है? पूर्वी पश्चिम मतलब कौन ऐसे जोड़ रहा है, एक स्थान यहां है, ये आपका पश्चिम वाला इलाका है, ये आपका पूर्व वाला इलाका है। तो ऐसा कौन सा गलियारा है जो पूर्व को पश्चिम से जोड़ रहा है? तो पश्चिम में कौन सा शहर था आपको याद होगा, पश्चिम में आपने पढ़ा था पोरबंदर, गुजरात का, याद है कि नहीं है, है ना। और यहां पर पूर्व में क्या है, पूर्व में सिलचर, सिलचर कहां पर है, सिलचर असम के अंदर है। तो गुजरात के पोरबंदर को असम के सिलचर से जोड़ने वाला जो गलियारा है उसको ही क्या कहते हैं, पूर्वी या पूर्व से पश्चिमी गलियारा कहलाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, सही उत्तर हो जाएगा आपका सिलचर तथा पोरबंदर को जोड़ने वाला। क्लियर। अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा पत्तन या बंदरगाह देश के पूर्वी तट पर स्थित है, है ना। पूर्वी तट मतलब क्या हो गया, ये वाला इलाका तो हो गया पश्चिमी तट, और इसके इस तरफ अगर गए आप, है ना, ये वाला इलाका क्या हो गया, ये वाला जो इलाका है इसको कहते हैं पूर्वी तट। तो आपको बताना है कि ऐसा कौन सा बंदरगाह है जो इस तरफ है। मुंबई कहां है, मुंबई यहां पर है, तो मुंबई तो इस तरफ हो गया, कट गया। कोच्चि कहां है, कोच्चि यहां केरल के पास है, ये भी कट गया। कांडला कहां है, कांडला यहां पर है, कांडला भी कट गया। तो बचा क्या, विशाखापत्तनम आपके आंध्र प्रदेश के अंदर, यहां पर आप विशाखापत्तनम को देख पाएंगे। क्लियर ये बात आप समझ रहे हैं ना क्या कह रहे हैं। तो ये विशाखापत्तनम सही, चूंकि ये आंध्र प्रदेश के अंदर है, अगर हम स्टेट वाइज भी निकालें तो ये गुजरात में है और गुजरात पश्चिम में है, ये कट जाएगा। कोच्चि केरल में है, केरल भी भारत के पश्चिम में स्थित है, ये भी कट जाएगा। मुंबई महाराष्ट्र में है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, कट जाएगा। जबकि विशाखापत्तनम कहां है, आंध्र प्रदेश में स्थित है, और आंध्र प्रदेश कहां है, भारत के पूर्व में स्थित है। और इन सब कारणों से उत्तर क्या हो जाएगा आपका सही, विशाखापत्तनम आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर ये बात। अगला प्रश्न आता है आपके सामने, प्रश्न नंबर तीन, विदेशी व्यापार किनके मध्य होता है। अब आपने अलग-अलग प्रकार के व्यापार देखे थे, सबसे पहले देख लो, विदेशी व्यापार किन के मध्य होता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं ये, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दो देशों के मध्य में। तो दो देशों के मध्य में होगा वो विदेशी व्यापार। दो राज्यों के बीच में होगा तो उसको क्या कहेंगे? अंतरराज्यीय व्यापार या राज्य व्यापार, है ना, अंतरराज्यीय व्यापार या राज्य व्यापार, या राज्य, दो नगरों के बीच में या दो गांवों के बीच में, इसको स्थानीय व्यापार के नाम से भी जानते हैं। तो जब दो देशों के मध्य में होगा तो उसको क्या कहा जाएगा? उसको कहा जाएगा विदेशी व्यापार। दो देशों, तीन देशों, चार देशों, जिनके भी बीच में करना है, एक से ज्यादा देश जब होंगे तो क्या कहलाएगा? उसको विदेशी व्यापार कहेंगे। हम अपनी यहाँ की कोई चीज अमेरिका भेजेंगे तो क्या हो जाएगा? विदेशी व्यापार हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से किस वस्तु का निर्यातक भारत नहीं है? भारत किस वस्तु को विदेशों को नहीं भेजता है? कॉफी बिल्कुल भेजते हैं, उर्वरक पता नहीं है, तंबाकू हमारे यहाँ बहुत पैदा होती है बिल्कुल भेजते हैं, चाय बिल्कुल भेजते हैं। तो जब ये तीनों भेजते हैं तो बचा क्या सही आंसर? सही आंसर बचा उर्वरक, है ना। तो उर्वरक क्या हो जाएगा आपका सही आंसर? उर्वरक मतलब खाद, खाद को हमें मंगाना पड़ता है, किल्लत पड़ जाती है कि नहीं? किल्लत दिक्कत पड़ जाती है जब खाद का समय आता है, तो ये इसको हम बाहर नहीं भेजते। हम क्या करते हैं, अगर आयात करने में होता तो हम बिल्कुल आयात करते हैं खाद को, निर्यात नहीं करते। अब आते हैं आपके लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहले आता है आपका ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन। सबसे पहला प्रश्न है, सड़क परिवहन रेल परिवहन की अपेक्षा किस प्रकार अधिक लाभप्रद है, आपको बताना है। सड़क परिवहन की कोई तीन विशेषताएं आपको लिखनी है, कोई तीन गुण आपको लिखना है। सड़क परिवहन रेल परिवहन की अपेक्षा अधिक उपयोगी एवं लाभप्रद सिद्ध हुआ है, जिसे निम्नलिखित तथ्यों द्वारा समझा जा सकता है। पहला ऑप्शन आ जाएगा, मतलब इसमें लिखेंगे तथ्य क्या क्या, तो पहला पॉइंट आ जाएगा सड़क मार्गों का निर्माण रेल मार्गों की अपेक्षा क्या है, सस्ता है। दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, किसी भी प्रकार की भू आकृति पर सड़क मार्ग बनाना रेल मार्ग बनाने की तुलना में आसान है। जैसे पर्वतीय, पठारी, मैदानी, मरुस्थलीय, ऊंची नीची, किसी भी जगह पर सड़क बनाना आसान है, जबकि रेल मार्ग बनाना थोड़ा सा कठिन है। तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट क्या लिख देंगे, सड़क यात्री है ना, सड़क परिवहन यात्री को उसके दरवाजे तक छोड़ाती है, मतलब गंतव्य तक छोड़ सकती है, रेल नहीं छोड़ पाएगी। रेल क्या है, निर्धारित स्टेशन पर ही छोड़ सकती है। सड़क, सड़कों के माध्यम से निर्माण केंद्रों में उत्पादित अनेक वस्तुएं उपभोक्ताओं तक प्रत्यक्ष रूप से पहुंचा दी जाती हैं। इनमें माल को बार बार लादना उतारना नहीं पड़ता, बार बार चढ़ाना उतारना नहीं पड़ता। इसके विपरीत रेल मार्गों द्वारा उपभोक्ताओं को विभिन्न वस्तुएं पहुंचाई तो जाती हैं, लेकिन पहले गाड़ी में भरो, रेलवे स्टेशन ले जाओ, फिर ट्रेन में चढ़ाओ, फिर वो ट्रेन दूसरे स्टेशन जाएगी, फिर ट्रेन से उतारो, फिर उतार के फिर उसको गाड़ी में चढ़ाओ, गाड़ी से चढ़ा के सामने वाले घर तक पहुंचाओ। तो ये प्रक्रिया में सामान को बार बार उतारना चढ़ाना पड़ रहा है। तो इसमें क्या है, गंतव्य तक भेजने में बार बार लादना उतारना पड़ता है, जिससे वस्तुओं के टूट फूट का डर बना रहता है। अगला क्या है, शीघ्र खराब होने वाली चीजें हैं उनको भी रेलवे के माध्यम से नहीं भेजा जाता, किससे पहुंचाते हैं, सड़क मार्ग के माध्यम से गंतव्य तक ज्यादा आसानी से या ज्यादा सुविधाजनक तरीके से पहुंचाया जा सकता है।
अगला पॉइंट क्या है, कोई तीन लिखने हैं इसमें से तो कोई तीन लिख देंगे, मैंने छह आपको बता दिए है ना। रेलों द्वारा ढोए गए माल को उच्च पर्वतीय एवं दुर्गम क्षेत्रों तक पहुंचाने में सड़क परिवहन या सड़क मार्गों का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। कि कैसे जाएंगे, पहाड़ पर तो है नहीं, अतः रेलों द्वारा ढोए गए माल को सीमावर्ती क्षेत्रों तक पहुंचाने का कार्य सड़क मार्गों द्वारा संपन्न किया जाता है। जैसे मान लो ये ट्रेन चला दी अपन ने, यहां से यहां तक ट्रेन चला दी, आपका गांव है यहां और यहां पर ट्रेन की पटरी डली, आपका कोई माल आया तो इस स्टेशन से चढ़ गया और ये इस स्टेशन पर उतर गया। अब यहां कैसे जाएंगे, तो यहां तो सड़क के माध्यम से ही जाना पड़ेगा ना आपको। यहां पर आपने पिकअप की, पिकअप फिर धीरे धीरे यहां से चली गई और यहां, तो इनसे भी सामान कैसे पहुंचा पाएंगे, पहाड़ी क्षेत्रों में, सीमावर्ती क्षेत्रों में, दूरस्थ स्थानों पर कैसे पहुंचा पाएंगे, सड़क मार्ग का ही आपको उपयोग करना पड़ेगा। क्लियर ये बात। अगला प्रश्न है आपके सामने, भारत में जनसंचार के साधनों का वर्णन करना है। जनसंचार के साधन क्या कहलाते हैं, जिनमें हमें सूचनाएं मिलती हैं, हमें ज्ञान मिलता है, जिनसे हमारा मनोरंजन होता है, गाने सुनते हैं, समाचार सुनते हैं, ये सभी साधन सब क्या कहलाते हैं, जनसंचार के, जिसमें रेडियो, टेलीविजन, न्यूज़पेपर, है ना, सिनेमा, ये सब चीजें इसके अंतर्गत आएंगी। तो हमें इसके बारे में बताना है। देखिए क्या लिखेंगे, जनसंचार या सार्वजनिक संचार तंत्र सरकार द्वारा नियंत्रित होता है। रेडियो, टेलीविजन, सिनेमा, उपग्रह आदि इसके प्रमुख साधन हैं। कुछ समाचार पत्र, पत्रिकाएं, पुस्तकें, जनसभाएं, गोष्ठियां आदि और सम्मेलन इस इसमें सम्मिलित होते हैं या इसका भाग होते हैं। रेडियो एवं टेलीविजन जनसंचार के सबसे लोकप्रिय साधन हैं, जो वर्तमान समय में देश की अलग-अलग या देश के अधिकांश घरों में ज्ञान के लिए, विज्ञान, मनोरंजन के लिए उपयोग किया जाता है। उदाहरण के रूप में देखोगे रेडियो का एक बदला हुआ स्वरूप आ गया, जिसको आप एफएम कहते हैं। एफएम पे गाने सुनते हैं ना, एफएम 9.8 लगा दो, 98.3 लगा दो, 98.2 लगा दो, है ना। आप उस पर समाचार भी सुनते हैं, आप उस पर ज्ञान की बातें भी सुनते हैं, गाना भी सुनते हैं। ऐसे आप टेलीविजन, दूरदर्शन मतलब टीवी के माध्यम से भी अपना मनोरंजन भी करते हैं, समाचार भी सुनते हैं, कुछ लोग पढ़ाई के लिए भी काम में आता है। तो ये सभी क्या है, जनसंचार के माध्यम है, जिससे लोगों को सूचनाएं भी मिलती हैं, लोगों का मनोरंजन भी होता है। तो ये सारी बातें हमें इस उत्तर के अंदर लिखना थी। अब अगला प्रश्न आपके सामने, ये दीर्घ उत्तरीय टाइप का प्रश्न है। तो पहला प्रश्न दीर्घ उत्तरीय में, परिवहन तथा संचार के साधन किसी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था क्यों कहे जाते हैं, अथवा भारत के आर्थिक विकास में परिवहन साधनों का क्या महत्व है, यह आपको बताना है। परिवहन तथा संचार के साधन वास्तव में किसी देश के मानव जीवन के लिए अनिवार्य अनिवार्य क्या है, आवश्यकताएं हैं। मतलब हमको आपको कहीं जाना है तो बिना परिवहन और संचार के तो अपना कुछ हो ही नहीं पा रहा है। किसी से बात करना है तो संचार, कहीं जाना है तो गाड़ी या यातायात। तो टेलीविजन, टेलीफोन, रेडियो, रेलगाड़ी, बस, कार आदि परिवहन तथा संचार साधनों के अंतर्गत आते हैं। इनके द्वारा देश की सामाजिक एवं आर्थिक दशा को गति दी जाती है, गति मिलती है। क्षेत्रीय असंतुलन भी कम होता है, कहीं हमको जाना है तो कैसे जाएं, आसानी से पहुंच सकते हैं। तो क्षेत्रीय असंतुलन भी क्या है, जैसे कोई पिछड़ा क्षेत्र है, कोई फैक्ट्री लगा दो वहां पर, या वहां पर कोई रेलवे स्टेशन बना दो, लोग क्या होंगे, आना जाना। जब वहां पर रोड ही नहीं होगी तो लोग कनेक्ट कैसे होंगे, जब रोड बना देंगे, ट्रेन बना देंगे, टीवी आ जाएगी तो लोग कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो क्या होगा, क्षेत्रीय असंतुलन भी कम करने में सहायता मिलती है। इसलिए परिवहन और संचार है ना, संचार माध्यम किसी देश की जीवन रेखा और अर्थव्यवस्था के विकास के आधार कहलाते हैं। इस पक्ष में निम्नलिखित तर्क दिए जा सकते हैं, जैसे कुछ तर्कों को अपन देख लेते हैं क्या क्या दिए जाएंगे। पहला तर्क है उत्पादक एवं उपभोक्ताओं को मिलाने में सहायक। कोई उत्पादक है, कोई उपभोक्ता, कोई शर्ट कहीं बनती है और हम पहनते हैं, अगर वो शर्ट हमारे पास तक नहीं आ पा रही है या हम उस शर्ट के बारे में नहीं जान पा रहे हैं तो वो कैसे कुछ काम होगा। जानेंगे कैसे, न्यूज के द्वारा, टीवी पर, मोबाइल पर, मंगाइए कैसे, संचार यातायात के द्वारा। तो ये क्या होगी, उपभोक्ता ने कोई चीज बनाई और हम आ, मतलब आ, उत्पादक ने कोई, उत्पादक जो करता है उत्पादन केंद्र पर कोई चीज बनाई और हम उपभोक्ता है तो हमने क्या कर लिया, उस चीज का उपयोग कर लिया। तो ये चीज क्या हो गई, हमसे मिल गई, तो उस चीज को मिलाने में सहायक है। परिवहन के द्वारा कच्चा माल कारखानों में भेजा जाता है और तैयार माल उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाता है। थल परिवहन, जल परिवहन इसमें प्रमुख भूमिका निभाते हैं। थल परिवहन में ट्रक, रेलों द्वारा माल ढोया जाता है, जबकि जल परिवहन में नौकागम नदियों का उपयोग किया जाता है, जिनका देश के भीतरी भागों में महत्वपूर्ण स्थान है। तटीय भागों पर विदेशों से माल मंगाया जाता है, विदेशों को माल भेजा जाता है, जिससे जिसे जल परिवहन के अंतर्गत आता है। और इस इस प्रक्रिया से आर्थिक विकास को भी क्या होती है, गति मिलती है, आर्थिक विकास भी क्या होता है, तेज होता है। तो ये तो बात हो गई क्या कि उत्पादक और उपभोक्ताओं को मिलाने वाली बात करती। दूसरा क्या है, आवागमन में सहायक है। मान लो हमको मन कर रहा है कि यार आज उस दोस्त से मिल लेते तो क्या रहता है, और छुट्टी भी है चार दिन की, छुट्टी भी है चार दिन की, अगर ऐसा लग रहा है कि यार बोले आज तो कंपनी ने अपना कोई, आज तो कोई काम नहीं, या वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, बोले लैपटॉप ले जाएंगे, उसी के यहाँ दो दिन काम करेंगे और घूमेंगे। कैसे जाएंगे, आपके पास वो तो है नहीं कि आंख बंद करिए गायब हो गए पहुंच गए, टाइम मशीन शक्तिमान तो है नहीं आप, तो कैसे जाएंगे, आपको ट्रेन पकड़नी पड़ेगी, बस पकड़नी पड़ेगी, फ्लाइट पकड़नी पड़ेगी, कैसे ना कैसे तो जाना पड़ेगा, या खुद की गाड़ी से जाना पड़ेगा। तो ये क्या होगा, यातायात है ना। तो ये क्या है, आवागमन में सहायक। परिवहन के साधन लोगों को उनके गंतव्य तक ले जाने में सहायक होते हैं। सड़क परिवहन तो लोगों को उनके दरवाजे तक पहुंचाता है, अपन गाड़ी से घर तक ही जाते हैं ना, घर से ही निकलते हैं। तो जबकि रेल परिवहन लंबी दूरी की यात्राओं में सहायक होता है, है ना। अपन को बहुत दूर जाना है तो ट्रेन, रात की ट्रेन कर ली, स्लीपर ले लिया, सो गए, सुबह उतरे वहां पर। राष्ट्रीय एकता में सहायक, भाई राष्ट्रीय एकता में कैसे सहायक हैं, परिवहन के साधन देश के निवासियों को एक दूसरे से जोड़ने में सहायक होते हैं या महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उन्हें एक प्रदेश और एक स्थान से दूसरे स्थान को देखने व समझने का अवसर अवसर प्रदान होता है। इस प्रकार राष्ट्रीय एकता और सामाजिक विकास की भावना बदलती है। जैसे आप मानो कि आपके यहाँ पर भी जैसे अगर आप नॉर्थ इंडिया में रह रहे हैं तो इडली डोसा ये सब क्या है, आपके साउथ इंडिया वाले हैं। तो अगर हम लोग वहां पर गए नहीं होते, हमने वहां पर उस चीज को खाया नहीं होता, हमको अच्छा नहीं लगता, मतलब वहां पर गए हमको अच्छा लगा तो लगा यार यहाँ मिलना चाहिए, फिर वहां बार बार गए तो एक आध कोई दोस्त वोस्त हो गया, उसको भी लगा कि यार ये लोग खाते हैं, उनने देखा तो वो भी क्या होगा, यहाँ अगर यहाँ पर दुकान है। अब आप देखें कोई भी खान पान, भारत में किसी भी प्रकार का कोई भी खान पान कि उत्तर भारत का है, दक्षिण भारत का है, पश्चिम भारत का है, पूर्व भारत का है, सब आपको एक दूसरे बड़े शहरों में आसानी से मिल जाएगा। क्या हो गया ये यातायात से इनमें क्या हो गई, अब आप जाएंगे तो आप ऐसा नहीं कहेंगे कि हम डोसा खा रहे हैं तो बोले बहुत विदेश का खा रहे हैं, अपने देश का डोसा, अपने देश की इडली, है ना। तो सारी चीजें क्या है कि आप जिसे खाते हैं, जैसे आपने राजस्थान वाले हो गए तो वो घेवर ज्यादा चलता है उनका, तो घेवर भी हम खाते हैं, है ना। यूपी तरफ के हो गए तो वहां पर भी कुछ चीजें चलती हैं, जैसे आ, बालूशाही चलती है यूपी के बुंदेलखंड क्षेत्र में। आप देखें जैसे मावा जलेबी हो गई मध्य प्रदेश के बुरहानपुर, ये सब क्या है एक दूसरे जगह गई तो इससे लोगों में आत्मीयता आई कि भाई ये तो अपने देश की चीज है, हमको पता ही नहीं थी। तो क्या हो रही, राष्ट्रीय एकता में सहायक है। मनोरंजन के साधन, संचार के साधन मानव समुदाय को स्वस्थ मनोरंजन प्रदान करते हैं। मनोरंजन के साथ साथ ज्ञान में भी वृद्धि होती है, देश विदेश को जानने का भी मौका मिलता है और उनकी जागरूकता भी, जानने की जागरूकता भी बढ़ती है। संपर्क सुविधा, संचार के साधन संपर्क स्थापित कराने में सहायक होते हैं। टेलीफोन, मोबाइल, कोई दोस्त की याद आई, घर बैठे बैठे फोन लगा दिया, बात कर ली, तो घर बैठे बैठे ही विश्व के किसी भी भाग में निवास करने वाले व्यक्ति से आप अपना संपर्क साध सकते हैं, जो आर्थिक विकास में भी सहायक होता है। कैसे? आपने कोई ऑर्डर किया, यार बोले दुकान के लिए कुछ करना है अपन को, या आपने कोई दुकान खोल दी, यहाँ पे कोई सस्ती चीज बिक रही, वो मोबाइल से ऑर्डर कर दे रहा है, तो इससे क्या है, जब हमारी सामान बिकेगा तो हमको पैसा मिलेगा, तो आर्थिक विकास में भी क्या है, ये सहायक है। क्लियर? तो ये बातें हमने इनके अंतर्गत देख ली। अगला क्या है कि वैश्वीकरण में वृद्धि, ग्लोबलाइजेशन जो है आज के दौर में कहा गया दुनिया क्या है, एक बड़ा सा गांव है। तो संचार के साधनों के माध्यम से देश विदेश में समाचार की जो घटनाएं हैं, परिघटनाएं, घर बैठे ही अपन क्या कर लेते हैं, उनको सुन लेते हैं, देख सकते हैं। जैसे आप अभी देख रहे हो कुछ घटनाएं चलती रहती हैं, न्यूज चलाई और अपन ने देख ली, घटना कहीं हो रही लेकिन सामने हमको लाइव टेलीकास्ट हो गया। तो इन साधनों ने वैश्वीकरण के द्वार खोल दिए, इनके माध्यम से हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी आत्मनिर्भर हो सके हैं। उपयुक्त कारणों से परिवहन और संचार, है ना, संचार के माध्यम किसी भी देश की जीवन रेखा और अर्थव्यवस्था के विकास के आधार कहलाते हैं। ये बातें आपको समझ में आएंगी क्यों कहलाते हैं, एक बार पॉइंट पॉइंट फिर देख लो क्यों कहला रहे हैं, क्योंकि उपभोक्ता, उत्पादक और उपभोक्ता को मिला रहे हैं, आवागमन में सहायक हैं, राष्ट्रीय एकता में सहायक हैं, मनोरंजन के साधन प्रदान करते हैं, सम, संपर्क में सुविधा स्थापित करते हैं और वैश्वीकरण में वृद्धि करते हैं। इन सब कारणों से इनको क्या कह रहे हैं हम कि ये हमको आर्थ किसी भी देश की जीवन रेखा या आर्थिक विकास की जीवन रेखा इनको कहा जाता है।
अगला प्रश्न है आपके सामने, प्रश्न नंबर दो, कि विभिन्न प्रकार की जनसंचार प्रणालियों का वर्णन कीजिए। प्रभावी, दूसरा इसी का टाइप है, प्रभावी जनसंचार माध्यम के रूप में रेडियो और दूरदर्शन पर इसकी भूमिका बताइए, इसका वर्णन कीजिए। भारत में संचार साधनों का वर्णन कीजिए। ये तीन प्रकार के प्रश्न हैं, उत्तर दोनों तीनों का एक प्रकार का होगा। भारत में जनसंचार के माध्यम, भारत में जनसंचार के माध्यम राष्ट्रीय कार्यक्रमों, नीतियों के प्रति लोगों को जागरूकता पैदा करने, महत्व, जागरूकता पैदा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके लिए मुद्रण मतलब समाचार पत्र, पत्रिकाएं, पुस्तकें और फिल्में तथा इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से आकाशवाणी, रेडियो, है ना, ये सब इनका उपयोग किया जाता है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय देश में सूचना एवं प्रसारण के विकास तथा नियमन के लिए उत्तरदायी है। इन साधनों के माध्यम से एक साथ बड़ी संख्या में लोगों को जोड़ा जाता है, जानकारी या मनोरंजन प्राप्त होता है। उनको अपन ने एक पिक्चर चला दी थिएटर में, सभी जुड़ गए उस पिक्चर से, सभी को पिक्चर दिख गई, सबका मनोरंजन भी हो गया, सबने पिक्चर भी देख ली। इसी कारण इन्हें जनसंचार का माध्यम कहते हैं। ज्यादा लोगों को दे रहे हैं ना एक साथ। जनसंचार मतलब क्या है? जन को संचार मतलब सभी लोगों को समूह में सूचनाएं दी जा रही हैं, इस कारण से इनको जनसंचार का माध्यम कहते हैं। इनका विवरण निम्नलिखित है। अब क्या क्या देखेंगे, जैसे आकाशवाणी। आकाशवाणी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के लक्ष्य पर कार्य करती है या इस पर उसका उद्देश्य केंद्रित होता है। स्वतंत्रता के बाद आकाशवाणी दुनिया के सबसे बड़े प्रसार नेटवर्कों में से एक बन गया है। वर्तमान में इसके 407 स्टेशन, 578 ट्रांसमीटर हैं। एफएम पद्धति में 402 स्थानीय रेडियो स्टेशन जिनको आप कहते हैं, एफएम स्टेशन जिनको कहते हैं, वो हैं। सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्रों में रेडियो आज भी मनोरंजन और सूचना का एक प्रमुख स्रोत बना हुआ है। आप देखते हो गांव में लोग रेडियो खेत में ले गए, रेडियो साथ में ले गए, चलेगा, गाना चलता रहेगा और आ, सुनते रहेंगे, अपने खेती करते रहेंगे या बैठे रहेंगे, खेत रखाने के लिए बैठते हैं। तो गांव के अंदर आज भी रेडियो एक अच्छा माध्यम है। दूरदर्शन, भारत के सुदृढ़ विकास, भारत क्या है, एक सदृश विकासशील देश में दूरदर्शन की विशेष महत्व है। भारत का जो सतत विकास हो रहा है, भारत जो लगातार विकास कर रहा है, उसमें क्या है आपके भारत विकासशील देश में, भारत जैसे विकासशील देश में दूरदर्शन का भी अपना अपना एक अलग योगदान है। सरकार ने इस तथ्य को भलीभांति समझा है। सूचनाओं के संप्रेषण, जन समुदाय को शिक्षित करने, श्रव्य और दृश्य माध्यम सर्वाधिक है ना, तो जैसे कैसे मिलेगी जानकारी, पेपर पर छापकर सब कोई तो पढ़ नहीं सकता, या तो उसे वीडियो फॉर्म में दे दो या सुना दो, सुनकर सब लोग समझ सकते हैं, देखकर सामने मूवी टाइप की चल रही है और उसको देख भी रहे हो सुन भी रहे हैं, तो इससे भी समझ सकते हैं। तो श्रव्य और दृश्य माध्यम सर्वाधिक कारगर व सक्षम उपायों में से एक है। ठीक, दूरदर्शन द्वारा देश में विविध प्रकार के कार्यक्रमों को प्रसारण के लिए विभिन्न चैनलों का उपयोग किया जाता है, जैसे DD one, DD two, DD sport, आपने ये सब देखे होंगे दूरदर्शन के। इनके अलावा आजकल प्राइवेट चैनल भी आ गए, वो भी दूरदर्शन है। दूर से दर्शन जिसमें करते हैं वो क्या कहलाता है, दूरदर्शन कहलाता है।
देश में दूरदर्शन लगभग 15 करोड़ परिवारों में उपलब्ध है, जबकि इसके अतिरिक्त लगभग 80 प्रतिशत परिवार उपग्रह प्रसारित कार्यक्रम, सैटेलाइट से जो डीटीएच लगवा ली आपने, डिश टीवी लगवा ली, टाटा स्काई लगवा ली, तो सैटेलाइट से प्रसारित कार्यक्रमों को देखते हैं। संख्या की दृष्टि से राष्ट्रीय दूरदर्शन के दर्शकों की संख्या में केवल दर्शक ही कम है। बाकी आप देखें भाई आ, जो केबल दर्शक होते हैं ना, जिनको अपन एंटीना लगाकर देखते हैं, ये सब क्या है कि वो दर्शक कम है। बाकी आप देखें समाचार देखना है, एफएम सुनने वालों की पर्याप्त मात्रा है, है ना, तो ये दूरदर्शन के और जो दूसरे माध्यम है न्यूज सुनने वाले पर्याप्त हैं। तो ये और दूसरे कार्यक्रम है केबल के थ्रू, चूंकि आजकल सैटेलाइट वाला जमाना चल गया ना, बड़ी चैनलें आने लगी हैं, तो इनका उपयोग करने लगे। ये भी दूरदर्शन का एक पार्ट है। दूरदर्शन ही जो हमारा व्यवस्था है, दूर सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, वही इनको क्या करता है, संभालता है। तो ये बात क्लियर कि भाई दूरदर्शन का क्या रोल है, है ना, और संचार के साधनों में हमने देखा कि आकाशवाणी का क्या रोल है। मुद्रण, मुद्रण मतलब छपाई। भारत में प्रतिवर्ष बड़ी संख्या में समाचार पत्र और पत्रिकाओं का प्रकाशन होता है। भारत दुनिया में सर्वाधिक समाचार पत्र निकालने वाला देश भी है। इनकी कुल संख्या लगभग सत्तर हजार है। अवधि के आधार पर ये पत्रिकाएं विभिन्न प्रकार की हैं, रोज निकलती हैं, डेली के समाचार, साप्ताहिक, पंद्रह पंद्रह दिन में, पाक्षिक और मासिक। लगभग सौ भाषाओं और बोलियों में समाचार पत्र पत्रिकाएं छापे जाते हैं। सर्वाधिक समाचार पत्र हिंदी भाषा में प्रकाशित किए जाते हैं, उसके बाद अंग्रेजी में, उसके बाद फिर उर्दू में। चलचित्र, चलचित्र का मतलब होता है मूवी, पिक्चर। संचार में भारत चलचित्रों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। पहले नंबर पर कोई और हॉलीवुड टाइप का कुछ होगा, दूसरे नंबर पर क्या है, बॉलीवुड है। चलचित्रों के अतिरिक्त भारत में लघु फिल्में, जिनको शॉर्ट फिल्म कहते हैं, वीडियो फीचर्स फिल्म तथा वीडियो लघु फिल्में भी बनाई जाती हैं, तैयार की जाती हैं। भारत तथा विदेशी फिल्मों को कौन कंट्रोल करता है भारत में कि भाई सही बना रहे हो कि नहीं, ऐसा नहीं कुछ ऐसी पिक्चर बना दो कि बहुत गड़बड़ हो, सामाजिक तरीके से हमारी एकता को नुकसान पहुंचाने वाले। तो इनको देखने के लिए क्या है, केंद्रीय फिल्म प्रमाणिक बोर्ड के द्वारा इनको प्रमाणित किया जाता है। और जब ये प्रमाणित कर देगी, आप पिक्चर देखने गए होंगे ना, तो जैसे पिक्चर देखते तो ऐसे स्क्रीन पर एक बड़ा बोर्ड लगता है, केंद्रीय प्रमाणन बोर्ड के द्वारा प्रमाणित, फिर नीचे पिक्चर का नाम, उसकी अवधि कितने घंटे में, तो उनके द्वारा इनको प्रमाणित किया जाता है और उनका प्रसारण किया जाता है। क्लियर ये बात? तो ये सारी बातें हमने इनके अंतर्गत देखी हुई थी। अब अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन क्या कहता है, निम्नलिखित में से प्रत्येक का वर्णन लगभग चालीस शब्दों में करना है। ये तीन है, स्वर्णिम चतुर्भुज, महाराजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग और राजमार्ग, इन सबके बारे में बताना है। सबसे पहले हम देखेंगे स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग। स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग क्या था, आपको बता दूं कि ये चार बड़े शहरों को जोड़ने वाली एक स्कीम थी, चतुर्भुज तरीके से बन रही थी, इस कारण से इसको क्या कहते हैं, स्वर्णिम चतुर्भुज।
दिल्ली को जोड़ेगी बॉम्बे से, बॉम्बे को जोड़ेगी चेन्नई से, चेन्नई को जोड़ेगी कलकत्ता से। ये एक ऐसे रोड थे जो सिक्स लेन रोड हुआ करते थे और ये चारों शहरों को जोड़ेंगे। इनमें दो और स्कीम थी, एक स्कीम थी पूरब पश्चिम गलियारे की और एक थी उत्तर दक्षिण गलियारे की, जो कश्मीर को कन्याकुमारी से और गुजरात को आसाम से जोड़ने का काम करेगी। तो ये इसके अंदर हमें देखना है कि भाई स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है, वही हमें बताना है यहाँ पर। तो स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग परियोजना की शुरुआत भारत सरकार ने दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, दिल्ली को जोड़ने के लिए की थी। ये सिक्स लेन वाले राजमार्गों से इनको जोड़ा गया था। इस परियोजना के अंतर्गत दो गलियारे भी हैं। प्रथम गलियारा उत्तर दक्षिण गलियारा है जो श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, तथा द्वितीय गलियारा पूरब पश्चिम गलियारा है जो सिलचर को पोरबंदर से जोड़ता है। इस महाराजमार्ग का प्रमुख उद्देश्य भारत की मेगा सिटी, मतलब जो बड़े शहर हैं उनको जोड़ना, उनके मध्य जो दूरी है उसको कम करना, यात्रा के समय को कम करना। इस महाराजमार्ग परियोजना को कौन संभालता है? तो भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण नहाई के अधिकार क्षेत्र के, नहाई के द्वारा इसका निर्माण किया गया या उसके अधिकार क्षेत्र में है या उसके अधीन है। वर्ष 2012 में यह योजना क्या हो गई थी? पूर्ण हो गई थी। अगला आता है राष्ट्रीय राजमार्ग। तो भारत के प्रमुख शहरों को जोड़ने वाली जो स्कीम है उसको कहते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग, इसको एनएच कहते हैं अपन, नेशनल हाईवे। क्लियर? तो लिखेंगे राजमार्ग देश के दूरस्थ स्थित हिस्सों को परस्पर जोड़ते हैं। इनका निर्माण व रखरखाव केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के द्वारा किया जाता है, जिसको आप सीपीडब्ल्यूडी भी कहते हैं। वे अधिकतर के है ना प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम दिशाओं में फैले हुए हैं। अलग अलग उत्तर से नीचे और हर एक शहरों को जोड़ने में हम ये दिशा कह पाए संभव नहीं है। भारत के प्रमुख शहरों को जोड़ने का काम करते हैं। जैसे दिल्ली से अमृतसर के बीच में जो रोड डाली गई है उसको कहते हैं शेरशाह सूरी, है ना। तो इसको कहा गया कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक के नाम से बोला गया है। राष्ट्रीय राजमार्ग सात जो पुराना N H forty four N H forty four हुआ करता था, जिसको कहते हैं सर्वाधिक लंबा है, ये क्या है आपका सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। पुराने में इसका नाम एन एच फोर्टी फोर था, अभी क्या है, सॉरी अभी इसका नाम जो है वो एन एच फोर्टी फोर है, पहले क्या था एन एच सेवन हुआ करता था। तो इसकी जो लंबाई है वो क्या है सैंतीस पैंतालीस, मतलब तीन हजार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर लंबा है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर शहर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से जोड़ता है, ये है ना ऊपर से नीचे तक जोड़ता है, जो उत्तर पूरब उत्तर दक्षिण गलियारा है वही है एक तरीके से। तो राष्ट्रीय राजमार्ग आठ दिल्ली व मुंबई को जोड़ता है। तो ऐसे सभी क्या है, आप ये राष्ट्रीय राजमार्गों को देख सकते हैं कौन कौन किसको जोड़ रहा है ना। तो ये राजमार्ग संख्या सात क्या कर रही है, ये उत्तर से लेकर दक्षिण को जोड़ने का कार्य कर रही है। राज्य राजमार्ग क्या है, तो राज्य राजमार्ग मतलब राज्य की राजधानी को प्रमुख जिला मुख्यालयों से जोड़ने का काम जो होता है वो राज्य राजमार्गों का होता है। जिला मुख्यालयों को राज्य की राजधानी से जोड़ने वाली सड़कों को राज्य राजमार्ग कहा जाता है। इनका निर्माण और रखरखाव राज्य के लोक निर्माण विभाग के द्वारा किया जाता है, पीडब्ल्यूडी के द्वारा किया जाता है।
ठीक, तो अब आप ये सारी बातें हमने यहां पर देख ली। अब आप जानते हैं कि magnet brains hindi हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहे हैं। तो आपको ये पाठ्यक्रम और वीडियो प्राप्त करने के लिए करना क्या है, आप हमारे चैनल Magnet Brains Hindi से जुड़ें। जुड़ने का माध्यम है कि आप उसको सब्सक्राइब करें और जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सकें, और कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। Thank you.